हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल होप आप सभी बहुत बढ़िया होंगे मस्त होंगे तंदुरुस्त होंगे आज मैं आपके सामने एक वीडियो लेके आई हूँ जो मेकप से रिलेटेड है अगर आप सिर्फ अंडर थाउजें या अंडर शिक्संडर के बजट में साल इंचनर के हैं यह अमारी सैसी क्रीम है विफाइं ने कि अे बीज है अलिन वन स्कीन किसा झंड ऊंफिना अप जिसी हम इसे अप्लाइचन है का सकते हैं यह अ लिप्स्टिक है Genesis sop проूमें सॉन मैप है यह swiss beauty का भहोत प्यार यह जाए यह एक मेका काजल है को रोसाले मस् आपका लेकिन अगर आप नहीं चाह रहे हैं तो मैं आपको बताती हूँ कि आप क्या-क्या उप्षिनल रख सकते हैं इतना कुछ नहीं आपको कहरी करना है तो एक मस्कारा एक एक आजल और ये दो लिप्स्टिक अपकर और ये ब्रश सिर्फ इतने चीजों में आप बहुत अच्छ order कर सकते हैं रीजन यह जफ फरम का काजले यह बहूत अच्छा आपका मसकारा का कॉरेगा ठीक है。 सौरी सौरी जेल फॉर्म का काजल है यह आपका आई-लाइनर का भी काम करेगा तो पहले आपको मैं सी-सी क्रीम बहुत अच्छी है यह आपका पूरा फुल जो कवरेज देती है वो देगा आपको से अपलाई करके प्रॉपर तरीके से मैं बताऊंगे आपको और यह लेक्मिक वो कोलोजल है, मेबलीन का और यह काजल है यह आपका सिब 600 में सारा कुछ आ जाएगा और यह आप कहीं पर भी इसली कैरी कर सकते हैं मैं आपको अब इसका इन दोनों लिप्स्टिक और काजल का शेड बता क्यों वेट यह जो आप देख रहे हैं यह फर्स्ट नंबर पर ज प्यारा लगा सकते हैं और यह इसकी लास्टिंग भी बहुत अच्छी है पांच शे गंटे तो बिलकुल भी इस मच प्रूफ है आपको बहुत प्रॉब्लम नहीं होगी यह लिप्स्टिक देख रहे होंगे मैट है नाइन टो फाइफ यह बी मैट है बट यह क्रीम फॉर्म पर भी कैरी कर सकते हैं और सबसे अच्छी बात यह जो है इसमें मॉश्चर मिक्स होता है तो ज़्यादा हमारी स्किन ड्राइ नहीं होती है लेकिन मैं आपको एक सजेशन दूँगी कभी आप कोई सा भी मेकप अप्लाई करें तो प्लीज आप सबसे पहले जो अपने चेहर को वाश करने के बाद कोई सा भी मॉस्चराइजर लगा सकते हैं चाहे वो बॉडी लोशन हो या कोई सी क्रीम हो नीविया हो गया जॉयकी हो गई हिमाल्या हो गया वो कुछ भी आप अप्लाई कर लेंगे तो बहुत बहतर रहेगा इस काजल में जो एक अच्छी चीज है द इसका लाइनर दोनों अप्लाई कर सकते हैं अगर यह मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और जादा से जादा शेयर करें थैंक यू एव नाइस डे